हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel IAS Hindi में। IAS Hindi YouTube channel की ghatnachakra सीरीज के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे द्वीप समूह। ज्योग्राफी की जो ghatnachakra सीरीज चल रही है उसमें आज चैप्टर है द्वीप समूह। चलिए पहले जान लेते हैं कि द्वीप समूह हैं क्या। देखिए, जो द्वीप समूह हैं कुछ ऐसे होते हैं, मान लीजिए कि ये समुद्र है और इसमें कोई संरचना है जो समुद्र के बीच में आपको लग रहा है कि समुद्र तल से थोड़ा ऊंचाई पर है और जहाँ पर वास योग्य स्थान मिल सकते हैं, तो इसे कहते हैं द्वीप समूह। ये भारत के दोनों तट पर है, आपके पूर्वी तट पर है बंगाली खाड़ी में द्वीप समूह और यहाँ पश्चिमी तट पर है अरब सागर के खाड़ी के द्वीप समूह। देखिए, थोड़ा सा ये जान लेते हैं इनका निर्माण कैसे होता है। देखिए, जो आपकी बंगाली खाड़ी के जो द्वीप समूह है इसका निर्माण हुआ है पृथ्वी के जो आंतरिक बल हैं और जो बाहरी बल हैं उनके माध्यम से। आंतरिक बल के माध्यम से क्या होता है, कई बार संरचना ऊपर निकल आती है, कई बार नीचे चली जाती हैं। तो ये जो इनके जो ऊंचा ऊपर आने के कारण से, जिसे बोलते हैं इमरजेंस, ठीक है ना, उन्मज्जन, उसके माध्यम से इसका निर्माण हुआ है। ये कहते हैं कि कोई पर्वत श्रृंखला उसी का उठा हुआ भाग है। जो ये आपका ये पश्चिमी भाग पर जो द्वीप समूह है ये मूंगा चट्टान है। आप कोरल रीफ का नाम सुने होंगे। कोरल रीफ होते हैं जब वो मृत प्राय होने लगती हैं तो धीरे धीरे आपस में संगठित होकर के एक चट्टान का निर्माण कर लेती हैं, उसी से बना है आपका पश्चिमी द्वीप समूह। तो चलिए अभी हम जो अभी के लेक्चर पर पढ़ेंगे बंगाल की खाड़ी के द्वीप समूह। तो बंगाल की खाड़ी के द्वीप समूह के माध्यम से हम सबसे पहले जानते हैं मैप के माध्यम से। एक मैप है आपका, ये ये मैप है बंगाली खाड़ी में दो द्वीप समूह, जिसको कहते हैं अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह। इसके साथ क्या लगा, द्वीप समूह, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स, यानी कि इसमें कई द्वीप होंगे। देखिए, देखते हैं, ये आपका उत्तरी अंडमान है, ये मध्य अंडमान है, दक्षिण अंडमान है, ठीक है ना। इसके बाद आपका है लिटिल अंडमान, लिटिल अंडमान सर। इसके बाद एक दस अंश अक्षांश की उत्तरी अक्षांश रेखा है, ये अलग करती है आपको निकोबार द्वीप समूह से। जो निकोबार द्वीप समूह है वो दस अक्षांश के नीचे है, ठीक है ना। ये मान लीजिए कि निकोबार द्वीप समूह है तो ये है आपका लिटिल निकोबार और ये है आपका ग्रेट निकोबार। निकोबार दो हैं, छोटा निकोबार और बड़ा निकोबार। आप याद कीजिए जब हम लोग पढ़ रहे थे दूरस्थ बिंदु, तो यहीं पर था आपका इंदिरा पॉइंट, कहाँ, ग्रेट निकोबार में, यानी कि बड़ा निकोबार में, छोटा निकोबार है और ये छोटा अंडमान है। इसके बाद आपका है उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान और दक्षिण अंडमान। तो ऐसे ही हम आपकी हमारी है बंगाल की खाड़ी के द्वीपों की संरचना। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका एक पाया जाता है ज्वालामुखी, जिसे कहते हैं बैरन, बैरन द्वीप। बैरन द्वीप है मध्य अंडमान में। ये अभी तक सक्रिय ज्वालामुखी, अभी हाल ही में कुछ समय पहले इसमें कुछ सक्रियता देखी गई थी। यहाँ पर एक पाया जाता है नारकोंडम द्वीप, यानी कि उत्तरी अंडमान में, ये प्रसुप्त ज्वालामुखी, प्रसुप्त माना जाता है। हो सकता है कभी कभी जो है ये विखंडन हो, इसमें कभी जो है ज्वाला निकले, ज्वालामुखी कभी फटे, लेकिन ऐसा इसमें अभी तक नहीं देखा गया है। ये दस अंश, अंश अक्षांश रेखा याद रखिए, कई बार क्वेश्चन पूछता है कि अंडमान निकोबार को कितने से अलग करता है, तो दस अक्षांश उत्तरी से, उत्तर से, नॉर्थ से हमारा, क्योंकि भारत पूरा उत्तर में है। इसके बाद ये भी याद रखना है कि लिटिल अंडमान लिटिल निकोबार से अलग करता है, कई बार क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जा सकता है। दोस्तों आपको तो पता है ये नॉर्थ ईस्ट का जो पार्ट है हमारा, इसके बाद म्यांमार है, यहाँ पर है एक रेखा है, इसके नीचे आपका है वो हमारे जो बंगाली खाड़ी के द्वीप समूह, तो यहाँ से जो है एक स्ट्रेट गई है, उससे जो है ये अलग होता है, ठीक है ना। उसके बारे में जब हम पढ़ेंगे तो उसका भी अध्ययन करेंगे। चलिए चलते हैं हम लोग। इसमें यही सब चीज़ें दी गई हैं कि अंडमान निकोबार का जो सबसे ऊंची चोटी है, ये देखिए सर्वोच्च शिखर, उसका नाम है सैडल पीक। कहाँ पाई जाती है? उत्तरी अंडमान में। कहाँ? उत्तरी अंडमान में पाई जाती है सबसे ऊंची चोटी पूरे जो है अंडमान की, सो है सैडल पीक। और इसके बाद देखिए इसमें कुछ दिया नहीं है, लेकिन एक चीज़ ये भी याद रखिएगा दोस्तों, जो मैंने बताया है अंडमान इनकी उत्पत्ति कैसे हुई है। अंडमान द्वीप जो है आपके तृतीय, तृतीयक पर्वत श्रेणी अराकान योमा का विस्तार है। अराकान योमा कहाँ है? ये आपका नॉर्थ ईस्ट है, ये आप यहाँ पर अराकान योमा है म्यांमार और नॉर्थ ईस्ट के बीच में, और इसी का विस्तार माना जाता है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। और जो आपका पश्चिमी द्वीप समूह है वो मूंगा चट्टानों से बना है। ये थोड़ा देखिए, भारत के पूर्वी तट पर श्रीहरिकोटा द्वीप स्थित है। कौन सा द्वीप स्थित है? श्रीहरिकोटा द्वीप। इसमें जो पुलिकट झील के समीप, पुलिकट झील ये जो दिखा है ना आपको, यह द्वीप पुलिकट झील को बंगाली खाड़ी से पृथक करता है। देखिए कुछ ऐसा है, ये मान लीजिए आपका है, ये यहाँ पर आपका पुलिकट झील आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के मध्य में स्थित है। इसके बाद आपका है श्रीहरिकोटा द्वीप, द्वीप मतलब फिर वही संरचना उठी हुई, और ये आपका है अरब सागर, वो सॉरी बंगाली खाड़ी। तो कुछ ऐसा पार्ट है, ठीक है ना। ये झील है, ये उठा हुआ भाग है, ये बंगाली खाड़ी, ये आपका श्रीहरिकोटा द्वीप जहाँ का है लॉन्च पैड है आपका जो है डिफेंस जो है लॉन्च, आप देखते हैं श्रीहरिकोटा द्वीप से मिसाइल का लॉन्च किया गया, तो यहाँ पर इसको बनाया गया लॉन्च पैड। ये लिखा है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है, ठीक है, क्या लिखा है? Satish Dhawan, S D A C, Satish Dhawan space centre यहाँ पर स्थित है।
इसके बाद और देखिए आपको जो पूर्वी द्वीप समूह में देखना है, तमिलनाडु में स्थित राम सेतु भारत के पंबन द्वीप के अंतिम छोर धनुषकोडी से प्रारंभ होकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक एक श्रृंखला के उथली भाग में पाया जाता है। ये मान लीजिए आपका तमिलनाडु है, ये श्रीलंका है, यहाँ पर पाया जाता है आपके राम सेतु उथला हुआ है। इसके इधर है पंबन द्वीप और ये इसका जो धनुषकोडी तक आता है और यहाँ पर है मन्नार द्वीप। यहीं पर देखिए यही इसी संरचना बंगाली खाड़ी और मन्नारी खाड़ी को अलग करता है, जिसे कहते हैं पाक जल पाक जल संधि। चलिए क्वेश्चन आंसर के माध्यम से देखते हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर पल्याण शिखर, जिसे कहते हैं सैडल पीक भी। देखिए आईएएस वाले हैं कुछ अलग नाम लाते हैं। सैडल पीक स्थित है, मैंने आपको क्या बताया था, नॉर्थ अंडमान में। देखिए अंडमान को यहाँ पर डिवाइड करके बताया गया उत्तरी, मध्य, लघु, बृहद निकोबार। तो याद रखिएगा सैडल पीक जो है, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है, वो उत्तरी अंडमान में पाई जाती है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंचाई वाली चोटी, सिंपल सा आंसर इसका सैडल पीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, अंडमान व निकोबार क्या है? क्या है? ये बंगाल की खाड़ी के दो द्वीप समूह हैं। तो लिखा है कि आपके आंसर में कि बंगाल की खाड़ी के दो द्वीप, देखिए दो द्वीप तो लिखा है लेकिन समूह नहीं लिखा है, ये क्या ग्रुप ऑफ आइलैंड्स है, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा बंगाल की खाड़ी में द्वीप समूह। अरब सागर, हिंद महासागर दिया है, लेकिन हमारा सबसे उपयुक्त उत्तर है बंगाली खाड़ी में द्वीप समूह है ये। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या है, याद कर लीजिएगा, आपको याद होना चाहिए, पूछ सकता है कई बार स्टेट है पीसीएस है, मूड घूम जाता है इन लोगों का। तो याद रखिए 220 द्वीप समूह की संख्या कितनी है, 220 इसमें दिया है, लेकिन इसमें जो सही मायने में देखा जाए अंडमान निकोबार द्वीप समूह की संख्या 222 है, ट्रिपल टू, ठीक है। जबकि द्वीपों एवं टापुओं की कुल संख्या पाँच सौ बहत्तर है। ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछता है, लेकिन झारखंड पीसीएस ने पूछ लिया है, आप फिर भी याद रखिएगा 222 द्वीप समूह हैं। 10 डिग्री चैनल पृथक करता है, सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने अभी अभी आपको बताया है। देखिए इसमें वो नहीं दिया है कि लिटिल अंडमान को लिटिल निकोबार से, सीधे अंडमान और निकोबार दिया है, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित द्वीपों के युग्मों में कौन सा एक 10 अंश जलमार्ग है? फिर सेम क्वेश्चन है, 10 अंश जलमार्ग का नाम दे दिया है, 10 अंश उत्तरी अक्षांश रेखा का है, सेम एक ही बात कह रहा है। थोड़ा सा क्वेश्चन ट्विस्ट करने का तरीका है, क्योंकि आईएएस क्वेश्चन है तो कुछ ऐसी कलाकारी तो करेंगे ही लोग, तभी माना जाएगा आईएएस क्वेश्चन है, इसलिए इसका सिंपल सा उत्तर है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेम क्वेश्चन है, नहीं डिस्कस करेंगे, उत्तर हो जाएगा अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। आठवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
बैरन द्वीप अवस्थित है। देखिए बैरन द्वीप क्या है? सक्रिय ज्वालामुखी है। कहाँ है ये? एकमात्र भारत में स्थित सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? देखिए चीन सागर, अरब सागर, भूमध्य सागर, ऐसे क्वेश्चन दिए हुए हैं, इसलिए हम इसको मारेंगे सीधा उत्तर बंगाल की खाड़ी में। ठीक है, बंगाली खाड़ी में कहाँ पर? मध्य अंडमान में स्थित है, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान। भारत के पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग के जिस अन्य नाम से जाना जाता है, कह रहा है कि पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को जिस अन्य नाम से जाना जाता है, अभी हमने पढ़ा है कोंकण तट, ठीक है ना, कन्नड़ तट और ये आपका है मालाबार तट। कोंकण तट कहाँ से? महाराष्ट्र से गोवा तक, गोवा से आपके कर्नाटक तक है कन्नड़ तट, और ये है आपका कोंक मालाबार तट। तो इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा उत्तरी भाग को कोंकण तट। आंसर होगा सी, आंसर होगा सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? तो किस द्वीप में है? थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा दिया है, तो इसको हम कहते हैं बैरन, ठीक है ना। भारत का जो बैरन आइलैंड है वो आपका जो है उद्गम ज्वालामुखी है। क्वेश्चन पूछने का तरीका अजीब गरीब है, तो थोड़ा सा कंफ्यूज मत होइएगा। भारत का जो बैरन द्वीप है वही एकमात्र एक्टिव यानी उद्गम ज्वालामुखी है। क्या है? सक्रिय ज्वालामुखी। क्वेश्चन है कि बैरन द्वीप ज्वालामुखी एक सक्रिय ज्वालामुखी जो भारतीय राज्य क्षेत्र में स्थित है, सही बात है। बैरन द्वीप ग्रेट निकोबार के लगभग 140 किलोमीटर पूर्व में स्थित है, गलत। बैरन द्वीप आपके मध्य अंडमान में स्थित है, यानी ग्रेट निकोबार तो सबसे दक्षिण में है, तो ये ये वाला आपका स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। पिछली बार बैरन द्वीप ज्वालामुखी उन्नीस सौ इक्यानवे में उद्गार हुआ था, तब से निष्क्रिय बना हुआ है। ये भी आपका जो है स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि अभी हाल ही में इसमें उद्गार के कुछ देखे गए हैं, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा केवल एक। देखिए आयुष 2018 क्वेश्चन है, क्योंकि ये करंट की घटना कुछ समय पहले उद्गार हुआ था, इसलिए आयुष ने पूछ लिया। यूपीएससी को जो क्वेश्चन पूछने का ट्रेंड है वो लगभग करंट बेस ही रहता है, लेकिन उसको वो सब्जेक्ट से लिंक कर देता है। हमारा क्वेश्चन था ये वाला ग्यारहवां। चलते हैं बारहवां क्वेश्चन है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? सिंपल सा क्वेश्चन है, ज्वालामुखी द्वीप है बैरन द्वीप, अंडमान के पूर्व में स्थित है। श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है, मैंने आपको क्या बताया, श्रीहरिकोटा द्वीप पुलिकट झील और पुलिकट झील को बंगाली खाड़ी से अलग करता है। तो देखिए कहाँ पर है, हाँ कुछ नहीं दिया, केवल झील के समीप दिया है, आपको मार देना होता सी, पुलिकट झील के समीप अवस्थित है। यहाँ पर क्या है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र यहाँ पर स्थापित किया गया है, ठीक है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थापित किया गया है, इसको भी आपको याद रखना है। पुलिकट द्वीप पर कहाँ पर है ये?
ये पुलिकट झील है। इसके बाद आपका है ये श्रीहरिकोटा द्वीप, बंगाली खाड़ी, श्रीहरिकोटा द्वीप। राम सेतु जिसे कहते हैं एडम्स ब्रिज भी कहते हैं, शुरू होता है। तो राम सेतु है आपका, वो शुरू होता है धनुषकोडी से। देखिए तमिलनाडु है, यहाँ पर है आपका पंबन द्वीप। इसके बाद जो धनुषकोडी है उससे राम सेतु शुरू होता है, जिसको कहते हैं एडम्स ब्रिज, ठीक है ना, जो यहाँ से भगवान माना जाता है पौराणिक में कि राम जी के समय में ये सेतु बनाया गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लिखा है राम सेतु भारत के पंबन द्वीप के अंतिम छोर धनुषकोडी से प्रारंभ होता है। भारत में स्थित है पंबन द्वीप, उसका अंतिम छोर धनुषकोडी, उसके बाद शुरू होता है राम सेतु। श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक एक श्रृंखला के उथली जलीय भाग के रूप में विस्तारित है। निम्नलिखित में कौन सा भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट है? ग्रेट निकोबार कह रहा है। सबसे पहले हम जानते हैं ग्रेट निकोबार की लोकेशन। देखिए ये अंडमान निकोबार, इसके बाद है लिटिल अंडमान और यह है ग्रेट निकोबार। इसके बाद है आपका ये सुमात्रा, इसके बाद है आपका जावा, ठीक है ना। तो ये है सुमात्रा जावा कहाँ है? इंडोनेशिया के पार्ट है। तो इसके लिए इसका उत्तर हो जाएगा ग्रेट निकोबार ये है, सुमात्रा ये सबसे निकट सुमात्रा के स्थित है। यहाँ पर जावा है, फिर श्रीलंका काफ़ी यहाँ पर है, श्रीलंका यहाँ पर पड़ जाता है, इसलिए श्रीलंका से कंफ्यूज मत होइए, काफ़ी दूरी है। चलते हैं अगला क्वेश्चन है सोलहवां क्वेश्चन नंबर। ठीक है दोस्तों, ये चैप्टर हमारा ख़त्म हो गया। अब हम अगला चैप्टर पढ़ेंगे अरब सागर के द्वीप समूह। देखिए दोस्तों, हम लोग क्वेश्चन आंसर डिस्कशन कर रहे हैं, आप अपने सुझाव भेजिए, कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिए और इसको ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलते हैं हम लोग अब पढ़ते हैं अरब सागर के द्वीप समूह। अरब सागर के द्वीप समूह का मतलब है ये अरब सागर है आपका, और यहाँ पर जो ये हमारा जो द्वीप समूह पाया जाता है उसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। देखिए कि लिखा है केरल में, भारत में केरल के मालाबार तट के पास लक्षद्वीप स्थित है, ठीक है ना। ये प्रवाल द्वीपों से बना, मैंने आपको क्या बताया, ये जो यहाँ के द्वीप है प्रवाल द्वीपों से बने नहीं, मूंगा चट्टानों से बने हुए हैं। इसको इनको लाख द्वीप, मिनी का तथा अमीनी द्वीप नाम से जाना जाता है। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसका नाम लक्षद्वीप पड़ा है, ठीक है। इसके बाद हम ये सब नहीं देखते हैं, पर इसमें ये जरूर देखेंगे। इसमें कुल द्वीपों की संख्या छत्तीस है, पूछ लेता है उसमें कितनी थी, दो सौ बाईस, टू टू टू, इसमें है बत, इसमें छत्तीस है और ये बत्तीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर फैला है। इसमें हम एक चीज़ ये देखते हैं कि जो उसकी इसकी श्रृंखला है कैसे है। उत्तरी द्वीप समूह को अमीनी द्वीप कहते हैं, जैसे मान लीजिए उत्तरी द्वीप समूह है इसे अमीनी द्वीप कहते हैं, और जो सबसे दक्षिणी द्वीप समूह को कहते हैं मिनिकॉय, ठीक है ना।
और जो इसकी राजधानी है कवरत्ती लक्षद्वीप की राजधानी है। ये सब चीज़ें इसमें काफ़ी दी हुई हैं कि सब लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है, इसको बोलते हैं एंडराट या एंडरॉथ। एलिफेंटा द्वीप, एलिफेंटा द्वीप मुंबई स्थित गेटवे ऑफ इंडिया से 10 किलोमीटर दूर पर स्थित है। जो साल्टोसो द्वीप समूह है, जो पश्चिमी द्वीप समूह पढ़ रहा है ना, उसमें सब आ जाएगा। ये पश्चिमी तटीय महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। माना जाता है जो मुंबई शहर है वो साल्टेसो द्वीप पर है स्थित है। लिखा है ना, मुंबई और ठाणे इसी द्वीप पर स्थित है। कभी क्वेश्चन आता है ऐसे कि कौन सा जो है राज्य का कौन सा जिला है जो किसी द्वीप पर स्थित है, तो याद रखिएगा साल्टोसो द्वीप पर। ये काफ़ी नाम है, आप इन चीज़ों को याद करेंगे, पढ़ दूंगा मैं, कोई मतलब नहीं भूल जाना है, आप इसको जो है एक बार अपने से कर लीजिएगा, ठीक है ना दोस्तों। ये थोड़ा सा देख लीजिए, यहाँ पर मैंने आपको बताया था जो गुजरात है यहाँ पर क्रीक पाए जाते हैं, कोरी क्रीक, ज्वारी क्रीक। ये जो है भारत और पाकिस्तान के मध्य विवादित क्रीक कच्छ के रन में छियानवे छियानवे किलोमीटर लंबा जलीय दलदली क्षेत्र। क्या है यहाँ पे दलदल है, यहाँ पर काफ़ी मात्रा में माया पाया जाता है कि पेट्रोलियम वेट्रोलियम जैसे खनिज होंगे, इसलिए भारत और पाकिस्तान के मध्य ये थोड़ा सा विवाद का क्षेत्र बना हुआ है। चलते हैं इसमें हम लोग क्वेश्चन आंसर से के माध्यम से इसको हम डिस्कस करेंगे। एक चीज़ आपको मैं बता दूं, जो ये आपका लक्षद्वीप है इसमें अमीनी द्वीप, मिनी का जैसे संरचना है, और इसके नीचे पड़ता है आपका मालदीव, ठीक है। ये मालदीव क्या है हमारा एक जो है देश है जो हिंद महासागर के दक्षिण में जो है, दक्षिण और पश्चिम की ओर है। ये ये जो है आठ अंशसूत्री संरचना इसको अलग करती है, ठीक है। तो लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? सबसे पहले सिंपल क्वेश्चन है कि लक्षद्वीप कहाँ स्थित है, आपको इसमें मारना है अरब सागर में, हिंद महासागर बिल्कुल नहीं मारना, क्योंकि यहाँ पर अगर अरब सागर न दिए होता तब आप हिंद महासागर मार सकते थे। इसी पूरा उसी के बारे में डिस्कशन दे दिया गया है। देखिए लिखा है कि जो मिनी का है शेष द्वीपों से नौ अंश चैनल से पृथक होता है, शेष द्वीपों से, यानी कि जो ऊपर के अमीनी द्वीप हैं और बाकी द्वीप हैं उससे जो मिनी का है नौ अंश से अलग होता है। ये पार्ट है लक्षद्वीप समूह का ही। लेकिन जब मिनी का अलग होगा आपका मालदीव से तो आठ अंश डिग्री सेंटीग्रेड से अलग होगा, ठीक है ना। मालदीव जो देश है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रवाल द्वीप है? मैंने बताया कि लक्षद्वीप संरचना प्रवाल द्वीप से है। अगर आपके यहाँ पर दिया है कंफ्यूज नहीं होना है। अंडमान निकोबार अराकान योमा पर्वत का ही एक भाग है, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा आंसर डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लक्षद्वीप टापू अवस्थित है, कहाँ पर अवस्थित है? यह आपका अरब सागर है, दक्षिण भी है और देखा जाए ये पश्चिम भी है।
तो क्या है, लक्षद्वीप टापू अवस्थित है, तो इसका उत्तर क्या होगा? दक्षिण पश्चिम भारत, ये है ना, दक्षिण पश्चिम, दक्षिण भी है और ये पश्चिम भी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। द्वीपों का समूह लक्षद्वीप, सिंपल सा आंसर है प्रवाल की उत्पत्ति, प्रवाल द्वीपों से बना है। कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, रिपीटेड क्वेश्चन है, इसलिए बिल्कुल इसको सही करना है। लक्षद्वीप में कितने द्वीप है? मैंने आपको बताया कि छत्तीस द्वीप समूह हैं, इसलिए सॉरी छत्तीस द्वीप है, द्वीप समूह तो लक्षद्वीप ही है, लेकिन इसमें छत्तीस द्वीप है। चलते हैं आगे, इसका उत्तर हो जाएगा सी। कह रहा है कि निम्न में कौन सा द्वीप भारतीय तटरेखा से दूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है? निम्न में से कौन सा द्वीप भारतीय तटरेखा के सुदूरवर्ती द्वीप की श्रेणी में आता है? सुदूरवर्ती मतलब उससे दूर है। तो देखिए अमीनी द्वीप है, भटकल, अरनाल सब ऊपर में है, लेकिन ये नव अंश अक्षांश के माध्यम से मिनी का थोड़ा सा दूर में आ जाता है। फिर इसके बाद मालदीव, इसलिए उसका उत्तर हो जाएगा आंसर सी। ये देखिए दिया गया है कि उपयुक्त विकल्पों में अगर देखेंगे तो मिनी का द्वीप भारतीय तटरेखा से सुदूरवर्ती श्रेणी पर आता है, जबकि भटकल, अरनाला और हेनरी द्वीप अपतटीय द्वीप हैं, किस श्रेणी में आते हैं। ठीक है दोस्तों, निम्नलिखित भारतीय द्वीपों में कौन सा द्वीप भारत एवं श्रीलंका के मध्य स्थित है? भारत और श्रीलंका के मध्य चर्चित द्वीप है, इसका नाम है रामेश्वर द्वीप। ठीक है ना, कहाँ स्थित है? भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है, जिसे ये कहते हैं पंबन द्वीप ना, ये उसी का विस्तार भी है, तो ये रामेश्वरम द्वीप। ठीक है, याद रखिएगा, रामेश्वरम द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है, इसको आप याद कर लीजिएगा। आप नाम बहुत सुने हैं और इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। एक द्वीप पर भारत का निर्मित बड़ा शहर है, देखिए आ गया ना कि एक द्वीप पर निर्मित भारत का बड़ा शहर, उसका द्वीप का नाम है साल्टोसा और ऊपर स्थित है मुंबई है। कि सीधा क्वेश्चन पूछ लिया। ये देखिए दिया गया है, जो मुंबई शहर है, एक द्वीप पर निर्मित भारत का सबसे बड़ा नगर मुंबई है, ठीक है ना, और उसका नाम है सल्टोसो द्वीप। फिर ये पोर्ट ब्लेयर के बारे में दिया गया है, ये फिर दूसरे के बारे में दिया गया है, लेकिन तो आप इस पर जो है जो सबसे बड़ा नगर है मुंबई नगर किसी द्वीप पर स्थित है, उसका द्वीप का नाम है सल्टोसो। भारत का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप है, सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप, तो सर्वाधिक ये देखिए सालसेट, ये साल्टेसो या फिर सालसेट जो भी रहे याद रखिएगा, इस पर स्थित है मुंबई शहर, सर्वाधिक आबादी है, कुछ कहने नहीं है। भारत का मौस महा महानगर है वो सनगर है, जिसकी आबादी करोड़ में है। चलते हैं अगले क्वेश्चन, दसवें क्वेश्चन की ओर। ये थोड़ा सा देखिए याद रखिएगा, मिलाना है इसमें, इसमें हम कैसे मिलाएंगे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसमें आप गलत मत कीजिएगा। देखिए द्वारका जो है और दीव, दमन दीव जो इस पर तो देखिएगा आपका जो डी नंबर है दीव, ये काठियावाड़ तट पर स्थित है। सॉरी क्वेश्चन भी नहीं आ रहा इसमें। ये काठियावाड़ तट पर स्थित है। इसके बाद जो द्वारका है, द्वारका हो सकता है कि कच्छ और खंभात की खाड़ी में कंफ्यूजन हो जाए आपको। तो जो द्वारका है आपका वो है अरब सागर तट पर स्थित है। आप इसी से उत्तर निकालने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि बेअंत, सयोधर और पीरम आपको पता होना चाहिए एग्जैक्टली किस पर है। तो देखिए अगर आपको द्वारका पता है तो आपका आसानी से उत्तर बी मान ले जाएंगे, क्योंकि जो सी है वो केवल सी में ही दो दिया है, द्वारका जो है अरब सागर पर स्थित है, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा सी। इसलिए हम इसको एक बार मिला लेते हैं। बेअंत सयोधर कच्छ की खाड़ी में, पीरम खंबात की खाड़ी में, द्वारका अरब सागर में, दीव काठियावाड़ में। याद कर लीजिएगा फिर से, क्योंकि कई चीज़ें आपको याद करना पड़ता है। हर चीज़ का सलूशन ये नहीं कि हम आप किसी चीज़ को समझ गए हैं तो सब कर ही ले जाएंगे। ये फैक्चुअल बेस्ड इंफॉर्मेशन है। बेअंत सयोधर कच्छ की खाड़ी में, पीरम खंभात की खाड़ी में, द्वारका अरब सागर तट, दीव काठियावाड़ तट। आंसर हो जाएगा बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कोरी क्रीक स्थित है, कोरी क्रीक यह है ना, क्रीक कहाँ स्थित है? याद रखिए कच्छ के रण पे विवादित क्षेत्र है, भारत और पाकिस्तान का आपस में विवाद रहता है। खंभात की खाड़ी से कंफ्यूज मत कीजिएगा, कच्छ की खाड़ी से कंफ्यूज मत कीजिएगा। कच्छ के रण में जो दलदली क्षेत्र है वहाँ कोरी क्रीक है। याद रखिएगा दोस्तों, ये थोड़ा कंफ्यूज करने वाला है। कच्छ के रण में ही मारना है, ना कि खाड़ी में, किसी कच्छ के रण में। कोरी क्रीक कहाँ स्थित है? आंसर डी, कच्छ के रण में। सर क्रीक, सर क्रीक भी दो भारत और पाकिस्तान के मध्य जो है विवादित क्षेत्र है, ये भी आपका दलदली क्षेत्र है, ये भी आपका कच्छ के रण में स्थित है। कोरी क्रीक, सर क्रीक दोनों। चलते हैं, देखिए दोस्तों हमारा जो द्वीप वाला चैप्टर है द्वीप समूह का, पश्चिमी द्वीप समूह, पूर्वी द्वीप समूह हमने दोनों खत्म कर लिए और इस लेक्चर को यहीं पर स्टॉप करते हैं। प्लीज़ आप IAS Hindi YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने कमेंट सेक्शन पर कमेंट जरूर कीजिए, जिससे हमें कुछ सुझाव मिलते रहें। Thank you, thank you for discussion. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर।